हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Vinay Kumar और मेरे यूट्यूब चैनल Webtech Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे cbse result 2021 का 10-12 का रिज़ल्ट कैसे चेक करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और सर्च बार में टाइप करना है cbse। इसके बाद आपको सबसे पहला ऊपर में ही आपको लिंक देखने को मिलेगा CBSE central board secondary education. इस पर आप क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद सबसे पहला वेबसाइट मिलेगा cbse.government.in। इस लिंक को आप ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपका वेबसाइट ओपन होगा। इसमें आपको एक न्यू वेबसाइट का ऑप्शन दिखेगा, एक रोल नंबर फाइंडर का ऑप्शन दिखेगा, रिजल्ट का ऑप्शन दिखेगा और एकेडमिक वेबसाइट का ऑप्शन दिखेगा। इसके बाद रिजल्ट देखने के लिए आप यहाँ पर रिजल्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके आप इसे ओपन कर लेंगे। चलिए मैं इसे क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने तीन लिंक दिखाई पड़ेगा, senior school certificate examination class twelve. आप जानते हैं कि क्लास ट्वेल्व 2021 का रिज़ल्ट आ चुका है, ये 30 जुलाई 2021 को आया है। तो यहाँ पर तीन लिंक दिए गए हैं, एक है link one, link two, link three. आप इन तीनों लिंक में से किसी भी लिंक को ओपन कर सकते हैं। तीन लिंक इसलिए बनाए जाते हैं ताकि जब भी आप का देख आपने देखा है कि जब भी रिज़ल्ट आता है तो वेबसाइट क्रैश कर जाता है, खूब सारे ट्रैफिक और काफ़ी सारे स्टूडेंट इस पर रिज़ल्ट सर्च करते हैं। इसलिए यहाँ पर तीन लिंक बनाया गया है ता, ताकि इस पर किसी भी तरह का इस वेबसाइट पर लोड ना पड़े। तो आप किसी भी एक लिंक को ओपन कर लेंगे। आज जैसे मान लीजिए मैं लिंक थ्री को ओपन कर लेता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना इंटर your roll number, आपको यहाँ पर अपना एक रोल नंबर डालना है, जो भी आपको रोल नंबर फाइंडर से आपको रोल नंबर रिसीव हुआ होगा। और इसके बाद अपना स्कूल नंबर डाल लेना है और डाल के आपको यहाँ पर सबमिट कर लेना है। सबमिट करते ही आपका रिज़ल्ट यहाँ पर शो हो जाएगा। इसी तरह टेंथ क्लास का रिज़ल्ट देखने के लिए आपको फिर से इसी लिंक पर आ जाना है और आपको यहाँ पर जब आपका टेंथ का रिज़ल्ट आएगा तो आपको यहाँ भी इसी तरह का दो या तीन लिंक देखने को मिलेगा। तो आप किसी भी एक लिंक पर क्लिक करके आप अपना रोल नंबर और स्कूल कोड डाल के आप अपना रिज़ल्ट आसानी से देख सकते हैं। तो ये थे स्टूडेंट रिज़ल्ट देखने का सही तरीका। आप आसानी से आप अपना रिज़ल्ट देख सकते हैं। मैं इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, आपको ये हमारी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें ऐसी मज़ेदार वीडियो पाने के लिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। Thank you.